ॐ श्री गणेशाय नमः। नमः संस्कृताय। गजाननं भूतगणादिसेवितं कपित्थजम्बूफलचारुभक्षणम् उमासुतं शोकविनाशकारकं नमामि विघ्नेश्वरपादपङ्कजम्। या कुन्देन्दुतुषारहार धवलाया शुभ्रवस्त्रावृता या वीणावरदण्डमण्डितकरा या श्वेतपद्मासना या ब्रह्माच्युतशङ्करः प्रभृतिभिर्देवैः सदा वन्दिता सा मां पातु सरस्वती भगवती निःशेषजाड्यापहा। शुक्लां ब्रह्मविचारसार परमामाद्यं जगद्व्यापिनीं वीणापुस्तकधारिणीम् अवध्यां जाड्यान्धकारापहाम्। हस्ते स्फाटिकमालिकां विदधतीं पद्मासने संस्थितां वन्दे तां परमेश्वरीं भगवतीं बुद्धिप्रदां शारदां। वन्दे तां परमेश्वरीं भगवतीं बुद्धिप्रदां शारदां। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणीम् अविद्यारंभं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। सभी लोगों को नमस्कार। मैं Prakash E-Learning With Durgesh में आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। तो आज हम सभी लोग फिर से एक संस्कृत में बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला, प्रश्नों को की जो प्रैक्टिस सेट है उसको सॉल्व करने चल रहे हैं। तो सभी लोग अपने अपने ग्रुप में शेयर कर दें। शेयर करने के बाद में जस्ट क्लास में आ जाएं ताकि कोई क्वेश्चन आपका मिस ना होने पाए। तो चलिए चलते हैं सीधे क्लास में। सभी लोग शेयर कर दें, सभी लोग जितने भी लोग हैं सभी लोग शेयर कर दें। शेयर करने के बाद में क्लास में चले आएँ। एक बार मैं सबका कमेंट देख लूं, उसके बाद फिर आगे चलूं। श्रीमन्नारायण नारायण नारायण भजमन नारायण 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 श्रीमन्नारायण नारायण नारायण। आयुष्मान भव, दिग्विजय भव, चिरंजीव यशस्वी भव, कीर्तिमान भव। चलिए तो अब हम सभी लोगों को ले चलते हैं प्रश्नोत्तर प्रश्न जहां पर हम लोग सॉल्व करेंगे। तो इसमें हम लोग सॉल्व करेंगे यहां से अधोलिखितं श्लोकं पठित्वा तदाधारित प्रश्नानां प्रश्न संख्या ग्यारह से लेके पंद्रह तक विकल्प विकल्पात्मकोत्तरेषु समुचितम उत्तरम चित्वा लिखत। प्रश्न संख्या ग्यारह से लेकर के पंद्रह तक इस श्लोक को श्लोक पर आधारित आपके सामने प्रश्न दिए जाएंगे, जिसके उत्तर को आप लोगों को चुन करके लिखना है, जो सही उत्तर हो उसको आपको लिखना है। तो चलिए हम सभी लोग श्लोक को पहले पढ़ेंगे। तो एते सत्पुरुषाः पदार्थ घटकाः स्वार्थान् परित्यज्य ये सामान्यास्य परार्थमुद्भय उद्यमभृतः स्वार्था विरोधेन ये। एते मानुष राक्षसाः परहितं स्वार्थाय निघ्नन्ति ये। ये निघ्नान्ति निरर्थकं परहितं ते केन जानीमहे, ते केन जानीमहे। आयुष्मान भव, दिग्विजयी भव, चिरंजीवी भव, कीर्तिमान भव। एते सत्पुरुषाः पदार्थ घटका स्वार्थान परित्यज्य ए। एक देखो, यह जो श्लोक है ना, यह नीति शतकम से लिया गया। भर्तृहरि जी द्वारा रचित जो शतक त्रयम है उसमें मूल रूप से कुल तीन शतक लिखे गए हैं, श्रृंगार शतक, नीति शतक, वैराग्य शतक। ठीक, भर्तृहरि जी श्रृंगार शतक लिखे, नीति शतक लिखे और वैराग्य शतक लिखे। इन तीनों शतकों बहुत तीनों शतक बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिसमें से नीति शतक आप लोग ज्यादातर देखते होंगे क्योंकि यह टीजीटी के सिलेबस में भी रखा गया है ना। तो एते सत्पुरुषाः पदार्थ घटकाः स्वार्थान परित्यज्य। उसमें जो भर्तृहरि जी ने है, भर्तृहरि जी क्या किए हैं कि व्यक्ति की कुल तीन, व्यक्ति के कुल कितने, कुल तीन अवस्था या तीन प्रकार के जो व्यक्ति हैं उसके बारे में वह बताए हैं कि कवि जो है वह यह बताना चाहता है कि हमारे आसपास, हमारे संसार में कुल किन किन तरीके के व्यक्ति होते हैं। तो तीन प्रकार के लोगों का मतलब वर्ग वो बताया है। पहला, एक तो वे होते हैं सत्पुरुष हैं, एके सत्पुरुषाः या एते सत्पुरुषाः, एक तो वे जो सत्पुरुष होते हैं जो दूसरों के हित के लिए स्वार्थ का ही त्याग कर देते हैं। परार्थ घटका स्वार्थम परित्यज्य, स्वार्थम स्वार्थान या स्वार्थ स्वार्थम होना चाहिए, स्वार्थम कहीं कहीं तो श्लोक में हम देखें कई जगहों पे जो मूल है उसमें लिखा है स्वार्थम परित्यज्य, स्वार्थ को परित्याग करते हैं। हालांकि पेपर में आता तो स्वार्थान लिखा था, मूल बात वही है कि एके सत्पुरुषाः, यहाँ क्या लिखा है एते, तो एके सत्पुरुषाः पदार्थ घटकाः स्वार्थम परित्यज्य स्वार्थम माने स्वार्थ को ना, एक एक तो वे पुरुष होते हैं जो सत्पुरुष हैं, जो जो दूसरों के हित के लिए स्वार्थ का ही क्या कर देते हैं, त्याग कर देते हैं। ऐसे जन वास्तव में क्या होते हैं, बहुत कम होते हैं, संसार में बहुत कम होते हैं। फिर करें दूसरा टाइप का जो है वो है सामान्यास्तु। सामान्यास्तु परार्थम परार्थम उद्यम भृतः स्वार्था अविरोधे नये स्वार्था। अब देखो यहाँ पर जो वह विभाग में भी आया था तो स्वार्था यहाँ पर यह अ ऐसा नहीं दिया गया था, देना चाहिए इनको। तो क्या हो जाएगा, सामान्याश्च परार्थमुद्मभृतः स्वार्था अविरोधे नये। अब इसका क्या मतलब निकल करके आ रहा है, दूसरे तो कुछ सामान्य जन आते हैं ना, सामान्यास्तु या सामान्याश्च जो यहाँ पे लिखे हैं ना, तो सामान्यास और जो सामान्य लोग होते हैं वे इस बात का ध्यान नहीं रखते हैं कि अपनी उनका मतलब कुल मिला जुला करके ये ध्यान दीजिएगा कि वो ये नहीं देखते हैं कि स्वार्थ उनका हो ना, ऐसा तो नहीं कि हमारे स्वार्थ में मतलब केवल हमारा स्वार्थ हो, ऐसा वो नहीं देखते हैं। आ, हमारे ऐसा तो नहीं कि हमारे स्वार्थ में पता चला दूसरे का नुकसान हो रहा हो, दूसरे का अहित हो रहा हो। अर्थात ये जो सामान्य जन होते हैं वह एक दूसरे का मतलब अपना और जिसका जिसके साथ में काम कर रहे होते हैं उन दोनों के आ, मतलब लाभ हानि का दोनों का ध्यान रख के चलते हैं। तो सामान्याश्च परार्थम उद्यम भृतः स्वार्था अविरोधे नये, माने यह स्वार्थ सिद्धि में अविरोध मतलब जिसका मतलब स्वार्थ के लिए दूसरे का नुकसान नहीं करते हैं, दूसरे का अगर फायदा नहीं हो रहा तो उसका नुकसान भी नहीं हो, इस बात को ध्यान देके चलते हैं। फिर कर रहे हैं कि एक तो, तो यह हो जाते हैं कौन कि एते मानुष राक्षसाः परहितम स्वार्थाय निघ्नन्ति हे ए कर रहे हैं। तीसरे वे होते हैं जो इस बात की परवाह नहीं करते हैं कि उनकी स्वार्थ पूर्ति अन्य लोगों के लिए हितकर है या नहीं है, या एक एक अन्य लोगों के हित की कीमत पर तो नहीं जा रही। अर्थात एक देखा जाए कि हम अपनी स्वार्थ सिद्धि कर रहे हैं और लोगों का जो है नुकसान होता जाए, हैं, तो वो इस बात को ध्यान नहीं देते हैं, चाहे वो, वो अपने फायदे के लिए दूसरे का नुकसान हो जाए हो जाए। तो इसीलिए कह रहे हैं कि ते मी मानुष राक्षसाः या एते मानुष राक्षसाः परहितं स्वार्थाय निघ्नन्ति ये। फिर कह रहे हैं एतु घ्नान्ति निरार्थ, एतु निघ्नन्ति या घ्नन्ति, एतु एतु निघ्नन्ति निरार्थकम परहितं ते केन जानीमहे। ऐसे लोग पता है संसार में बहुत कम है, बहुत कम है जो मतलब अपना भी फायदा ना हो, अपना भी फायदा कुछ नहीं है, अपना भी कोई लालसा नहीं है, लेकिन वो फिर भी दूसरे का क्या करते हैं, नाश करवाने पे तुले रहते हैं। एक इसके संदर्भ में एक कहानी याद आती है, उस कहानी में कहा जाता है बहुत पहले की, बहुत छोटा एक मतलब कहा जाता है कि बहुत पहले की एक आ, रोम के नीरो थे ना, वो बादशाह थे। वह कभी कभी क्या करते हैं, उनको आनंद मिलता था कि किसी किसी आदमी को क्या करते कि ऐसे शेर के सामने लड़ने के लिए अखाड़े में छोड़ते थे जो बहुत भूखा हो। बताओ, बहुत भूखे शेर के सामने एक अ, मतलब कहते हैं ना निर्दोष आदमी को लड़ने के लिए भेजते थे। जब वो लड़ता था निश्चित तरीके से खा जाता था लड़ते लड़ते। अब बताओ कि उसके लड़ाई में या उस जो व्यक्ति है, जो आदमी वहां पे हारेगा या जिसको वह सिंह खा जाएगा, जो उसको वह शेर खा जाएगा, उसका उसका क्या मतलब है? ये इसका कोई मतलब ये आपका कोई नुकसान तो नहीं कर रहा था ना, तो इसके मरने से आपका कोई लाभ ही है, मतलब अनावश्यक है। ये निघ्नांति निरर्थकम, निरर्थक कोई बे, बेवजह का, परहितम ते के ना जानी महे। वैसे हालांकि इस संसार में ऐसे लोग बहुत कम हैं, लेकिन ऐसे भी होते हैं, ठीक है। हाँ, अब ऐसे बहुत कम लोग मिलते हैं, सही बात। देखिए दोनों तर, सभी तरीके के मैं बता दिया, एक लास्ट वाले भी बता दिया कि ऐसे भी बहुत कम हैं जो जो ये मनुष्य राक्षस के समान होते हैं ना। वो कभी कभी क्या होता है, कोई मतलब रहे ना रहे, लपेटे रहते हैं दूसरे को, परेशान किए रहते हैं, तो वो चीज गलत होता है। फिलहाल चलिए देखते हैं हम लोग क्वेश्चन को। के सतपुरुषा भवन्ति, नीति शतकम में जितने भर्तृहरि जी ने नीति की बातें कहे हैं, कही हैं ना, वे बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन बात कहे हैं, ध्यान दीजिएगा। आयुष्मान भव, दिग्विजयी भव, चिरंजीव शशि भव, कीर्तिमान भव। सभी लोग पढ़ें समझें, और जो लोग जो लोगों का श्लोक में मन नहीं लग रहा है, इसका मतलब वो झूठा ही देशभक्ति के नाम पे केवल चिल्लाते हैं, हैं झूठे ही चिल्लाते हैं। अब क्या क्या हम बताएं, छोड़िए हटाइए, लेकिन अंदर से उस चीज के बारे में उसका सम्मान होना चाहिए। संस्कृत है, संस्कृत प्रति संस्कृत कथाएं, संस्कृत की नीतिगत बातें जो संस्कृत में कही गई हैं वो व्यर्थ नहीं कही गई हैं, बहुत अच्छी अच्छी बातें कही गई हैं। हमको लगता है कि और चीज पढ़ने से अच्छा है कम से कम जिंदगी के दस साल कम से कम संस्कृत पढ़ा जाए। के सत्पुरुषा भवन्ति, कौन है जो सत्पुरुष होते हैं? ये पुत्रान पालयन्ति, ये पुत्रों को पालन का पालन करते हैं। ये स्वार्थम विहाय परोपकारम कुर्वन्ति, ये अपने अपने स्वार्थ को छोड़ कर करके परोपकार करते हैं। ये स्वार्थम साधयन्ति, ये स्वार्थ को साधित करते हैं, मतलब स्वार्थ के लिए कार्य करते हैं। ये शाम धनम धनम नास्ति, जिसके पास धन नहीं होता है। प्रश्न संख्या ग्यारह में श्लोक के अनुसार क्या होगा कि ये ते सत्पुरुषाः पदार्थ घटकाः स्वार्थं परित्यज्य यहाँ लिखा है स्वार्थान परित्यज्य। ये श्लोक जो है ना, यहाँ जो क्वेश्चन आया है CTET में, यहाँ पेपर में छाप करके, ये मूल श्लोक से थोड़ा इधर उधर लगता है, ठीक। जैसे यहाँ पे भी देखिए, यहाँ पे भी देखिए, फिलहाल जो लिख दिया गया इसी कहेंगे, तो हम लोग पढ़ते पढ़ते एक चीज पर अभ्यस्त हो जाते हैं। तो ये ऐसे व्यक्ति होते हैं जो स्वार्थ को छोड़ करके भी परोपकार करते हैं, अर्थात उसमें उनका कोई खुद का लाभ नहीं होता, फिर भी परोपकार करते जाते हैं। यह ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, कुछ लोग तो ऐसे होते हैं जिनको बस केवल क्वेश्चन चाहिए और तुरंत आंसर चाहिए। हाँ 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 बिल्कुल CTET में आया है, मैं ऐसा कोई भी पैसेज नहीं रहा हूँ जो ना आया हो। मानुष राक्षसाः किम कुर्वन्ति, जो मनुष्य राक्षस होते हैं वो क्या करते हैं? मांसम भक्षयन्ति, या फिर स्वार्थाय परहितम नाशयन्ति, स्वार्थ के लिए परहित माने दूसरे के हित का नाश करते हैं, या विद्याभ्यासम न वांछन्ति, या विद्या का अभ्यास का वांछन तब उसको नहीं करते हैं। फिर करें बंधु हत्याम कुर्वन्ति, बंधु को, बंधु की हत्या करते हैं। ध्यान देना, बंधु की हत्या करना भी राक्षस ही कहा जाता है, लेकिन इस इस श्लोक के अनुसार क्या सही है? तो इस श्लोक के अनुसार भी सही है। ध्यान देना, अब ऐसा नहीं है कि जो मांस का भक्षण करता है वो मानुष राक्षस नहीं होता है, <laughs> ये होता है, ठीक। जो बंधु की हत्या करता है वो भी होता है, वो सब राक्षस ही है। लेकिन इस श्लोक के अनुसार, श्लोक में जो कहा जाए उसी के अनुसार हमको प्रश्न के उत्तर करने होते हैं। तो कह रहे हैं क्या कि एते मानुष राक्षसाः परहितं स्वार्थाय निघ्नन्ति ये। तो स्वार्थाय परहितम नाशयन्ति, स्व स्व अर्थ के लिए, मतलब अपने स्वार्थ के लिए क्या करें, दूसरे का नाश कर दें, यह जो होते हैं राक्षस कैटेगरी के आते हैं। नेक्स्ट वाला देखो, स्वार्थाय विरोधेन परहितम कुर्वाणा के, प्रश्न संख्या तेरह, उत्तर क्या आएगा कि स्वार्थ के विरोध में परहित कर, करने के लिए, मतलब वो सोचते हैं एक बार कि यार अपने मतलब अपना लाभ हो जाए लेकिन दूसरे का भी उसमें ज्यादा नुकसान ना हो, कुछ ऐसा सोचते हैं। तो कौन? सामान्य जन। सामान्याश्च परार्थम उद्यम भृतः स्वार्थाय विरोधे नये, स्वार्थाय विरोधे नये, तो क्या हो जाएगा? सामान्य जन। ठीक है, आगे देखते हैं। देखो जब पढ़ के करोगे बेटा बहुत मजा आएगा, और जब पढ़ के नहीं करोगे, केवल अंदाज बस इधर उधर करने की कोशिश करोगे तो अंदाज में मजा नहीं आता। संस्कृत अगर आप पढ़ रहे हैं तो पढ़ कर करके उसके भावों को समझ करके तब उत्तर अगर देने की आप सोच रहे हैं, आप विश्वास मानिए, आप विश्वास करिए, आपको बहुत मजा आएगा। और केवल रट पढ़ करके सोचोगे कि हम रट लें बस ऐसा ही कर दें, तब मजा नहीं आता है। जैसे अभी आगे वाला देखो, एक छंद दिया गया है ना, और क्वेश्चन पूछ दिए कि इसमें बताओ कि कौन सा छंद है। अब आपको पता होना चाहिए कि छंद कितने प्रकार के होते हैं। छंद दो ही प्रकार के होते हैं ना, एक वार्णिक और एक मात्रिक छंद ना, यही ना होता है, एक वार्णिक छंद होता है, एक मात्रिक छंद होते हैं। तो जो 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 मात्रिक छंद थे उसमें आर्या छंद आप लोग पढ़े होंगे, आर्या छंद, तो वो चीज अलग होता है। अब यहाँ पे कह रहे हैं बताइए कि पद्यमिदम कस्मिन छंद से निबद्धम, इस पद में कौन सा छंद छंद है, कौन सा छंद है। तो इसमें हम वर्ण को गिनेंगे, कितने क्या गिनेंगे, वर्णों को हम गिनेंगे। तो वर्णों को चलिए गिन लेते हैं, कितने कितने वर्ण हैं। तो वर्ण एक दो तीन, अब इसको देखते हो यहाँ से जब गिनते हुए चलोगे तो अपने आप वो मिलता चला जाएगा कि हमको एक दो तीन चार पाँच, ये जो जो आप काउंट करोगे वो कितने आ रहे हैं। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह सॉरी तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस, आधे वर्णों को नहीं जोड़ा जाता है, ठीक है। तो एक लाइन में उन्नीस वर्ण हैं, एक लाइन में कितने वर्ण हैं, उन्नीस वर्ण हैं। आप फिर से जोड़ सकते हो एक दो तीन चार पाँच छः, अगर मिटा करके जोड़ोगे आप अर्धवर्ण जो होते हैं उनको नहीं जोड़ा जाएगा, हलंत वाले को भी नहीं जोड़ा जाएगा, ध्यान देना। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, यहाँ तेरह चौदह, यहाँ नहीं जोड़ा जाएगा क्योंकि है ही नहीं, आधा हो गया, चौदह हुआ, पंद्रह सोलह सत्रह अठारह और एक उन्नीस, ठीक। तो ध्यान देना इसके प्रत्येक चरण में उन्नीस उन्नीस वर्ण आ रहे हैं, इसमें भी जोड़ लो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नहीं नौ नहीं, नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस, कितने आ जाएंगे, उन्नीस वर्ण इसमें भी आ रहा है। अर्थात इसके सभी चरणों में कितने कितनी मात्राएं आपको मिल रही हैं, सॉरी कितने कितने वर्ण मिल रहे हैं, तो उन्नीस उन्नीस वर्ण मिल रहे हैं। और ध्यान दो, आप थोड़ा दिमाग पर जोर डालो कि जो जिसमें उन्नीस उन्नीस वर्ण आते हैं यह उन्नीस वर्ण वाले क्या होते हैं। थोड़ा दिमाग पर जोर डालो और फिर आप हमको बताओ कि यह उन्नीस वर्ण वाले क्या होते हैं। उन्नीस वर्ण में केवल और केवल एक ही होता है, ठीक। उन्नीस वर्ण वाले केवल और केवल एक होते हैं। जल्दी से बता दो कौन से होते हैं। जी जय श्री राम, नमस्तुभ्यम नमस्तुभ्यम। उन्नीस वर्ण वाले शार्दूल विक्रीडितम में होते हैं। कौन किसमें होते हैं? उन्नीस वर्ण वाले शार्दूल विक्रीडितम। ध्यान देना, स्रग्धरा में सबसे ज्यादा वर्ण होते हैं, इक्कीस वर्ण होते हैं स्रग्धरा में, और शिखरणी में सत्रह होते हैं। हालांकि मंदाक्रांता शिखरणी दोनों में सत्रह सत्रह होते हैं, लेकिन मंदाक्रांता में पहला गुरु वर्ण हो जाता है और शिखरणी में पहला लघु हो जाता है ना। जो भी हम कह रहे थे अब याद है कि नहीं, जो अभी हम शिखरणी कल या परसों में गए थे, क्या गए थे, सॉरी रस है रुद्र सेना यमन सब लागह शिखरिणी तो उसमें क्या क्या आता है? यमन, मगण, नगण, सगण, भगण, ये सब आ जाते हैं। शिखरणी छंद में हो जाता है, शिखरणी छंद अलग है और मंदाक्रांता छंद उसी तरीके से आगे चलेगा। और जो यहाँ शार्दुल विक्रीडितम है, शार्दुल विक्रीडितम में उन्नीस उन्नीस होते हैं, कुल इसमें कुल कितने होते हैं? छिहत्तर वर्ण होते हैं। इन सबको ध्यान देना। और में इक्कीस वर्ण होते हैं। मैं आपको अभी अभी झट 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 बताता हूँ, कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है अनुष्टुप में कितने होते हैं? अनुष्टुप में आठ होते हैं, आठ वर्ण होते हैं। इंद्रव्रजा, उपेंद्रवर्जा और उपजाति, इन तीनों में ग्यारह, इन तीनों में ग्यारह ग्यारह वर्ण होते हैं। अगर पहला दीर्घ हो जाए, मतलब पहला गुरु मिल जाए तो इंद्रवर्जा, पहला लघु मिल जाए तो उपेंद्रवर्जा, और दोनों हो, दोनों मिलके मिक्स होकर के आए, चार चरण होते हैं, दोनों मिक्स मिक्स होकर के आए, तब क्या होता है? उपजाति हो जाता है। वंशस्थ, भुजंग प्रपात और द्रुत विलंबित, इन तीनों में बारह बारह होते हैं। वंशस्थ, भुजंग प्रपात और भुजंग प्रयात और द्रुत विलंबित, इन तीनों में कहते हैं बारह बारह होते हैं। पहला तीन वर्ण अगर लघु गुरु लघु है तो वंशस्थ, लघु गुरु गुरु है तब फिर आपका भुजंग प्रयात हो जाएगा। फिर क्या हो जाएगा, अगर तीनों लघु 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 रहें तो द्रुत विलंबित, मतलब बारह वर्ण होने चाहिए तब। और आ जाता है वसंत तिलका, केवल चौदह वर्ण होते हैं वसंत तिलका में। मालिनी में पंद्रह वर्ण होते हैं और मंद्राक्रांता शिखरणी में सत्रह सत्रह होते हैं। शार्दुल विक्रीडितम में उन्नीस होते हैं, स्त्रग्धरा में कितने होते हैं? इक्कीस वर्ण होते हैं प्रत्येक चरण में। और मात्रिक छंद आर्या होता है, आर्या जो है उसमें मात्राओं को गिनते हैं, जिसमें पहले में बारह, दूसरे में अठारह, फिर तीसरे में बारह, फिर चौदह, चौथे में पंद्रह होते हैं। बारह अठारह बारह पंद्रह जोड़ दोगे तो कुल कितना आ जाएगा? सत्तावन। कितने आ जाएंगे जितने भी हो, पाँच दो सात आठ पंद्रह दो सत्रह सात दस सत्तावन आ जाएंगे। तो कितना हो जाएगा? इस तरीके से अगर आप जोड़ोगे तो यह क्या हो जाएगा? शार्दुल विक्रीडितम। क्या हो जाएगा? शार्दुल विक्रीडितम। और जो अपर वाली दे रहे हैं वो ध्यान देना, ठीक है। आंसर टॉप यूपी में तो बत्तीस होते हैं गुरुजी। दत्त, हम सामने आकर के पढ़ा दें, एक सेकंड में कुछ क्षण के लिए सामने अवश्य आ सकता हूं, बस थोड़ा देर के लिए आप लोग अगर समय दे दें तो मैं सामने अवश्य आ सकता हूं। आज बिल्कुल कैमरा वगैरह लगा है, लेकिन ऐसे थोड़ा सा जो है अभी मैं प्रॉपर ड्रेस में नहीं था, घबराओ नहीं, तो मैं जस्ट आ जाता हूँ कुछ सेकंड में। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे।
ठीक है, अब उतना जो जरूरी वाली चीजें हैं उसको हम जब पढ़ाते चलेंगे तो उसको हम बताते चलेंगे। ठीक है, तो चलिए भाई हम सामने आ गए हैं। ठीक, इसको इस साइड से इस साइड कर दें, ज़्यादा सही रहेगा। थोड़ा कहीं के देखो, अब तो आप लोगों का जो है वो स्लाइड आगे पीछे करना पड़ेगा, कहीं तो पा जाएगा तो फिर बताते चलना, क्योंकि हम ध्यान से देखते बहुत कम है कि वो मेरा आ रहा है कि नहीं। ये एप्लीकेशन थोड़ा दूसरा एप्लीकेशन है जिस पे हम लोग काम कर रहे हैं। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट चलते हैं, क्या है, एते सत्पुरुषाः पदार्थ घटकाः स्वार्थान् परित्यज्य सामान्यास्य परार्थम उद्यम भृतः स्वार्था विरोधे नये एते मानुष राक्षसाः परहितं स्वार्थाय निघ्नन्ति ये ये निघ्नन्ति निरर्थकं परहितं ते के न जानीमहे। अब कर रहे हैं पदम इदम, इस पद में कस्मिन काव्य प्रकारे अंतर भवति। इस पद बत, ये यह पद बताओ, जो यह पद दिया गया है इस यह किस प्रकार का काव्य प्रकार है, यह महाकाव्य से है या सुभाषितम है या गद्य है या नाटक है, क्या कह सकते हो? अब बताओ, इतनी अच्छी अच्छी बातें अगर इसमें कही गई हों तो उसको आप किसमें ले लोगे, किसमें लोगे? सुभाषितम में लोगे? हमारे हिसाब से तो सुभाषितम होना चाहिए। ठीक, <laughs> बिल्कुल। आंसर टी, आंसर टप में थर्टी टू छंद होते हैं। अरे बहुत छंद होते हैं भाई, इतने छंद जो अभी हम बताए हैं उतने छंद अगर आप लोग कर ले रहे हो तो आपका कोई बहुत बड़ी कठिनाई नहीं होगा। उतने छंद में बहुत सारे, अरे अलंकार अलंकार ऐसे ही डेढ़ डेढ़ सौ अलंकार होते हैं, वो सब इतना कौन सा फिक्स संख्या इसके बारे में हम नहीं बता सकते हैं। छंद बहुत सारे होते हैं, जिसमें मैं जो आप लोगों को जो छंद बताया हूँ उतने छंद, और जो मात्रिक छंद होते हैं अगर आप उसमें भी देखोगे दो तरीके के छंद मिल जाते हैं मात्रिक छंद में भी, दोहा छंद, चौपाई छंद, वो सब चीज चलोगे, सोरठा वगैरह सब पढ़ोगे, उतना नहीं। मूल रूप में हम बता रहे हैं कि आर्या वाले में आ, आ, मात्रिक छंद में आर्या आपके कभी कभी आ जाता है, आ जाता है, अदरवाइज इतना ज्यादा नहीं आएगा, जो हम देखते हैं, जो हम अनुभव किए हैं। आगे देखते हैं, इस प्रश्न की ओर चलेंगे, देखते हैं कितना कटा कितना बढ़ा, थोड़ा सा आ रहा है जरूर। चलिए देखते हैं इस वाले क्वेश्चन में क्वेश्चन क्या दिया गया है। सर्वाधिकम समीचीनम विकल्पम चित्वा निम्नलिखित प्रश्नानाम उत्तरम दीयताम। करें सर्वाधिक समीचीन विकल्प को चुनकर के निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। क्या कि व्याख्यानात्मक व्याख्यानात्मक पाठने एतच्चयनमंतर भवति। करें व्याख्यान, जो व्याख्यान दिया जाता है ना, व्याख्यानात्मक पाठ में जो पढ़ाते वक्त में, उस तरीके से पढ़ाते वक्त में क्या निम्नलिखित में से दिखाई देता है, क्या इसमें आपका इंक्लूड होता है, वो चीज बात कर रहे हैं। तो पहला ऑप्शन, साहित्यिक कल्पना नाम लोकोक्ति नाम अलंकारा नाम च द्वारा अभिव्यक्त नाम अर्थानाम। ध्यान देना, व्याख्यानात्मक व्याख्या किया जा रहा है तो वह किस किस तरीके से करेंगे, और ये ध्यान देना, यह बच्चा का हम कितनी बार बताए हैं कि इस वाले में संस्कृत का जितना भी पेपर आप देखोगे वो सभी संस्कृत में जो चाइल्ड सेंटर्ड क्वेश्चन होते हैं वो थोड़ा कम बनते हैं। ये यहाँ पर दिया जा रहा है जब परंपरागत तरीके से भी आप पढ़ रहे हो, जब उस समय गुरुजी लोग व्याख्यान कर रहे होते हैं, या अगर आप बड़ी बड़ी व्याख्या करोगे तो कैसे। अभी तो कहा नहीं कि बच्चे के सामने या बच्चों के लिए ना। पाठ्य साक्षात उक्तानाम अर्थानाम वास्तवांशानाम घटना सरणीनाम प्रधान विचाराणाम सामान्यीकरणानाम मौखिक संरचना नाम चित्रणस्य समान रचना भी अथवा समान शब्द ही कथा लेखनस्य। मौखिक संरचना में चित्र की समान रचना अथवा समान शब्द के साथ कथा लेखन। अब यहाँ लिखने के लिए थोड़ी जा रहे हो, व्याख्यानात्मक पाठ है तो ये तो होगा ही नहीं। वास्तवांशानाम घटना सरणी नाम प्रधान विचाराणाम सामान्यीकरणाम, वास्तविक घटनाओं के जो प्रधान विचार हैं उसको हम अति सामान्य कर करके बताएं, ये कुछ हद तक लग रहा था सही, हालांकि ये तो गलत है। लेकिन जब कोई व्याख्या कर रहा होता है, व्याख्यानात्मक जो पाठ होता है उसमें क्या किया जाता है, साहित्यिक कल्पनाओं, लोकोक्तियों और अलंकारों के द्वारा क्या होता है, अपने विचारों को प्रदर्शित किया जाता है। अर्थात यहाँ ये कहा जाएगा, आप कतई मत सोचिएगा कि लोकोक्ति और अलंकार बच्चों के लिए नहीं सही होते हैं, आप ऐसा मत कहिएगा, ठीक, ऐसा मत सोचिएगा कि आंसर बच्चे के लिए किया जा रहा है। कह रहा है, कह रहे हैं कि व्याख्यानात्मक पाठ में क्या होता है, व्याख्यात्मक पाठ में बहुत सारी किसी किसी शब्दों को बहुत तरीके से बताया जाता है, अभिव्यक्त किया जाता है, अपने विचार जो जो चीज आप जान रहे हो तो उसको स्पष्ट किया जाता है। तो उस दौरान में देखोगे बहुत सारे श्लोक भी बोल देते हैं वक्ता लोग जो बता रहे होते हैं, आचार्य जी लोग, बहुत सारे लोकोक्तियां, बहुत सारे मुहावरे, इन सब का भी प्रयोग करते हैं ताकि और अलंकारिक बहुत बढ़िया लगे, अच्छा लगे, ठीक, उत्कृष्ट लेवल लगे। तो इसलिए उपलब्ध समस्त संकेतोपयोगेन, उपलब्ध समस्त संकेतों के उपयोग से, इतना इसका अर्थ होगा। उपलब्ध समस्त संकेतोपयोगेन समग्र पाठ्यस्य व्याख्यानाम एतदपेक्षते। करें उपलब्ध समस्त संकेतों के उपयोग से समग्र पाठ्य का व्याख्या जो है निम्नलिखित में से किससे अपेक्षा करेंगे, शब्दार्थ कौशलम, कोश ज्ञानम, या फिर व्याकरण कौशलम, संरचना कौशलम च, या फिर सांदर्भिक पाठ्य वस्तुनः अवबोधनम। सांदर्भिक पाठ्य वस्तुओं के साथ में अवबोधन मतलब क्या हो जाता है, सीखना। तो क्या हो जाएगा, उपलब्ध समस्त संकेतों के उपयोग से समग्र पाठ का व्याख्यान की अपेक्षा किससे करोगे, सांदर्भिक पाठ्य वस्तुनः अवबोधनम, उसके जो संदर्भ में जो पाठ्य वस्तु है उसके साथ, उसके साथ में या उसकी सहायता से सीखना, उसके सहायता से जानना, जानकारी एकत्र करना, यह माना जाएगा। ठीक है, आई बात समझ में? बहुत सही, सभी लोग देना चाहिए। नहीं नहीं, टफ नहीं है, आप लोग हल्के में ले रहे होंगे वो चीज़ है, थोड़ा पढ़ रहे होंगे तो इसलिए थोड़ा सा लग रहा होगा कि हाँ नहीं तो यह ऐसा ऐसा है। और फिलहाल यह प्राइमरी लेवल का क्वेश्चन नहीं है, जब कहीं अलंकार और छंद वगैरह वाले में बात किया जाए तो समझ लेना कि वह प्राइमरी वाला क्वेश्चन नहीं है, वह मिडिल स्तर का है। मैं आप लोगों को बीच बीच में दोनों स्तर के प्रश्नों को करवाता रहता हूँ, ठीक, कभी प्राइमरी वाला कभी मिडिल वाला, ताकि आप लोग दोनों स्तर के क्वेश्चन को आसानी पूर्वक कर लें। बहुत ज्यादा अंतर नहीं होता है, दो एक क्वेश्चन थोड़ा बस देखोगे।
भाषा शिक्षण विषय व्यवहारवादी विचारधारायाम, भाषा शिक्षण विषय में व्यवहारवादी विचारा विचारधारा होता है क्या? भाषा शिक्षण में ध्यान देना, मैथमेटिक्स, विज्ञान, इन सब के में इतिहास भूगोल में नहीं कहा जा रहा है। किसमें कहा जा रहा है? भाषा शिक्षण के समय में बात कहा जा रहा है। अनुभवाय प्रामुख्यम प्रदीयते, अनुभव को या अनुभव के लिए जो है उसकी प्रमुखता प्रदान की जाए, मतलब उसको विशेष ध्यान दे अनुभव को, माने हम हमारा अनुभव यह कहता है इसीलिए हम ऐसा कहेंगे, ऐसा चीज। या बोधन से केंद्र छात्र केंद्रम छात्रो भवति, बोधन के केंद्र में छात्र होता है। फिर थोड़ा सा बच करके व्यवहारवादी विचारधारा है, हम कितनी बार बताए हैं कि संस्कृत में जो पेपर को सेट करने वाला थे करने वाले थे इस इन दिनों में, वह ऐसा ऐसा क्वेश्चन बनाए हैं जिसमें बहुत सारे कीवर्ड को यूज किए हैं ताकि लोग गड़बड़ कर दें। ध्यान देना, भाषा शिक्षण में व्यवहारवादी विचारधारा है, व्यवहार में जो होता है वो विचारधारा है, ठीक, और जो आपका थियोरेटिकल है उसको नहीं। शाला शिक्षक से प्रधान पात्रम वहतः, जैसे शाला शिक्षक मतलब जैसे कक्षा शिक्षक, क्लास में अगर शिक्षक पढ़ा तो मतलब शाला शिक्षक, शाला मतलब कक्षा और शिक्षक प्रधान पात्र होते हैं, तो ये तो बिल्कुल गलत हो गया। उत्प्रेरण प्रत्युत्तर संबंध संवर्धनस्य प्राधान्यम विद्यते। उत्प्रेरण मतलब बच्चा कैसे उत्प्रेरित हो, इसका क्या मतलब है, जिस जैसे जिस तरीके से बच्चे के अंदर जिज्ञासा बढ़े, उसके उत्तर प्रति उत्तर में ना उसके उसके संबंध संवर्धन से माने वह कैसे उत्तर प्रत्युत्तर करे बच्चा, जब बच्चा एक्टिव होगा, बच्चा कैसे एक्टिव होगा, उसके संबंध उसको उसको अधिक से अधिक एक्टिव कर सकें हम, अधिक से अधिक उत्साहित उस, उसके अंदर जिज्ञासा लाएं ताकि वो बच्चा पढ़ने के लिए पढ़ने में मन लगाएं। प्राधान्यम विद्यते कह रहे हैं कि यह बात उसमें विद्यमान होनी चाहिए प्रधान रूप से कि हम किस तरीके से बच्चे को अधिक से अधिक जिज्ञासु बनाएं, अधिक से अधिक उनको प्रश्न पूछने के लिए उत्प्रेरित करें, अर्थात उनके अंदर से थोड़ी वाली डर निकल जाए कि हम नहीं पूछेंगे गुरुजी मारेंगे। अब यहाँ पर जो बात आके निकल के आती है, कुछ लोग बी कहेंगे, कुछ लोग बी कहेंगे, कुछ लोग डी कहेंगे। हालांकि बहुत सारे लोग डी कह रहे हैं, कम ही लोग बी कह रहे हैं। मैं बताया हूं कि यहाँ पर वो जो शिक्षण के बोधन के केंद्र में छात्र होते हैं, अगर इस वाले कीवर्ड से लपेटोगे तो गलत होगा, दो तीन क्वेश्चन होगा। अगर अंदाज केवल कीवर्ड के सहारे जाओगे तो दो तीन क्वेश्चन आपका संस्कृत में गलत हो जाएगा। संस्कृत में कुछ ऐसे लोग ऑप्शन ही बनाते हैं, थोड़ा दो चीजों का ध्यान दिया करो, ठीक। जब एक तो सबसे बड़ा वाला ऑप्शन दिमाग में रखा करो कि बड़ा वाला ऑप्शन हो और अच्छी बात हो, बड़ा वाला ऑप्शन हो और उसमें देखो अच्छी बात है कि नहीं है। और अगर यह बड़ा वाला ऑप्शन दो या तीन लाइन के ऊपर जा रहा है, तीन लाइन में, अगर सभी एक एक लाइन के हैं और बड़ा वाला ऑप्शन दो लाइन या तीन लाइन में जा रहा है, सभी दो दो लाइन के हैं और बड़ा वाला ऑप्शन तीन लाइन चार लाइन में जा रहा है, तो थोड़ा उसको ध्यान दो। हम नहीं कर रहे हैं कि हमेशा सही होता है, लेकिन पचासी परसेंट से नब्बे परसेंट चांसेस होता है उसको सही होने का। और उसको देखो कि उसमें बात गड़बड़ तो नहीं कहे हैं, अगर गलत कहोगे तो काट देना, और अगर गलत नहीं कहोगे तो वही सही होता है। एक हम इतना देर दिन से करवा रहे हैं, इसमें यही चीज पता चला, ठीक है, कि उसमें अगर ऐसा कुछ करोगे तो क्लियर पक्का हो जाएगा। चलो आगे देखते हैं कुछ क्वेश्चन में। देखो यहाँ पर औपचारिके अनौपचारिके वा संभाषणे एतदावश्यकम, चाहे वो भाषण औपचारिक हो चाहे वह अनौपचारिक हो, इस संभाषण में क्या आवश्यक है? सूक्त भाषा कौशल नाम उपयोग, लेखन कौशलम, विस्तृत पठनम, दीर्घ भाषणम। तो अब इस प्रश्न का भी अगर आप उत्तर दोगे तो बड़ा वाला है, सोच लो कि गलत तो नहीं दिया है। अच्छा, जो स्टैटिकल टाइप क्वेश्चन होगा एक एक शब्द या एक एक छोटे छोटे शब्दों में, तो उसके एक एक पदों में, तो उसको थोड़ा ध्यान से। यहाँ देखो, चाहे हम भाषण औपचारिक करें या अनौपचारिक करें, अगर उसमें हम सूक्त भाषा कौशलों का प्रयोग करें, मतलब बीच बीच में सूक्तियों को बोलें, इसी तरीके से अगर हम कहें आलंकारिक युक्त या फिर मुहावरे लोकोक्तियां, इन सबको बोलें तो कितना अच्छा रहेगा ना। तो अगर यहाँ पे कह रहे हैं कि सूक्त भाषा कौशल उपयोग है, यह कर सकते हैं, चाहे भाष चाहे भाषण आपका औपचारिक हो चाहे अनौपचारिक हो। लेखनम, विस्तृत पठनम, दीर्घ भाषणम, बहुत बड़ी भाषण भी कोनो बहुत जरूरी नहीं होता है। लोग कहते हैं ना कि थोड़े में ही अच्छी बात बोल दी वो जरूरी है, ठीक। हम आंसर नहीं दे तो क्या करेंगे, जो आंसर नहीं देते हैं एग्जाम में गलत हो जाते हैं उनके, ठीक है। हिंदी में इसलिए अच्छा समझ में आता है कि जब से बचपने से लेकर के गुल्ली डंडा खेले वो हिंदी में खेले, आप संस्कृत में खेले होते तो जरूर हो जाता। ये वाला क्वेश्चन आता है ना तो ये थोड़ा सा थोड़ा सा दिमाग में इधर उधर करता है। कम बलवंतम न बाधते सीतम और कम्बलवंतम न बाधते सीतम, यह जो है ना, यह वह कौन है जो शीत को नहीं बाधित करता? बलवान है जो न बाध सकता है। फिर कह रहे हैं कंबलवंतम, वो कंबल है जो शीत को बाध सकता है। अभी दोनों बात देखो ये अलग अलग कर करके दे रहे हैं, होना तो चाहिए था कि दोनों, हालांकि यह अगर एक ही में सटा होता तो उसका क्या बोलते हैं, कौन अलंकार होता, यमक अलंकार लगाते देर ना होता, किसका अर्थ है इसका, लेकिन यहाँ पे उसका कोई बात ही नहीं और ये अलग अलग भी करके दे दिया गया है। तो आप जब पढ़ोगे ना अलंकार, मैं बताया था ना कि अलंकार जब पढ़ोगे बहुत लंबी चौड़ी विधा है अलंकार की। अलंकार पढ़ो संस्कृत में, केवल तीन चार दो पांच ऐसे अलंकार नहीं है, संस्कृत में बहुत सारे अलंकार दिए गए हैं। तो प्रश्न संख्या बीस में जो बताया गया है कि श्लेष अलंकार के दो रूप होते हैं, एक सभंग श्लेष एक अभंग श्लेष। तो सभंग श्लेष अलंकार इसको कहा गया है और ये क्लास सिक्स टू एट की तैयारी करने वाले अलंकार को डिटेल में पढ़ते होंगे और छंद को वहीं डिटेल में पढ़ते होंगे। प्राइमरी में यह क्वेश्चन नहीं आता है अलंकार या फिर उससे टीजीटी यूजीटी में आता है, तो उस क्वेश्चन को आप रट ही लो। अगर कभी कभी क्या होता है रिपीटेड होकर के आता है, कई क्वेश्चन हम देखे हैं जो उपमा अलंकार वाला भी एक दो क्वेश्चन है तो वो भी क्या होता है रिपीट कर करके आया है, कई क्वेश्चन है, ठीक, बहुत ज्यादा अलंकार नहीं करना, रिपीट कर करके। चलिए ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विचार मंथनम अर्थात ब्रेन स्टॉर्मिंग सप्रयोजनम भवति। अब यह इसका प्रयोजन होता है ब्रेन स्टॉर्मिंग, इसका प्रयोजन क्या है, क्यों, कहां पे होता है इसका प्रयोजन, किस कारण होता है, ये आप बताओ।
यदा सुविचारेभ्यो बहिर्गन्तुं मिश्यते या फिर यदा चिंतन विधानानि स्थापितानि, यदा मूलभूत विचारः प्रचारयितुम् इष्यते या फिर यदा विषयावीक्षणे सर्जनात्मक विधानानां संवर्धन संवर्धनम अपेक्षितम। प्रश्न संख्या 21, इसमें आप लोग उत्तर क्या करोगे? लोग क्या क्या दे रहे हैं उत्तर भाई? अरे क्वेश्चन का उत्तर भी देते चलो, उसके बाद फिर जो आ रहा है वो तो आ ही रहेगा, वो तो आता ही रहेगा, ठीक है। और सभी लोग शेयर नहीं करते हो, लग रहा है बहुत सारे लोग अभी भी खोज रहे हैं कि हमारी क्लास अब चार बजे नहीं होती है तो कितने बजे होती है, तो थोड़ा सा आप क्लास का टाइमिंग खोज बता दिया कीजिए लोगों को कि हाँ यह क्लास की टाइमिंग कब है। तो इसमें क्या हो जाएगा, विचार मंथनम, विचार जब दिमाग का प्रयोग करते हो, अंतःक्रियात्मकता क्रियात्मकता होती है, तो मतलब क्या है कि जब आप अपने विचार को मंथन करते हो, मतलब अपनी खुद का विवेक उसमें लगाते हो, तो क्या है, जब विषयावीक्षणे सर्जनात्मक विधानानां संवर्धन अपेक्षितम, जब विषय से थोड़ा सा अलग हटके या विषय के साथ में जोड़ते हुए कुछ अन्य चीजों को जो सृजनात्मक हो, सृजनात्मक विधियां हो, उसको कैसे हम बढ़ाएं, जब उसकी अपेक्षा करते हैं तब हम अपने दिमाग का प्रयोग करते हैं। कहते हैं कुछ अपने दिमाग से भी कर लो, दिमाग का प्रयोग करो तो उसमें आ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लो, शिक्षणस्य आरंभ बिंदुं प्रवर्तयितुं छात्राणाम अवबोधन दौर्बल्य गवेष गवेषणाय क्रियमाणं मूल्यान्नं भवति। कह रहे हैं कि अवबोधन में दुर्बलता के अन्वेषणाय के खोज के लिए, अर्थात बच्चे की कमी का पता लगाने के लिए, करें शिक्षण के आरंभ में ही, आरंभ बिंदु मतलब आरंभ बिंदु मतलब आरंभ में ही, आरंभ बिंदु को प्रवर्तित प्रवर्तन करने के लिए छात्रों में जो कमियां हैं उसको खोजने के लिए किया जाने वाला मूल्यांकन क्या होता है, वह वह क्या कहा जाता है। अब इतना साफ हिंदी बोल दिया, अब तो बता ही दो, अब तो बता ही दो बाबू। अरे बेटा क्वेश्चन ने कोई कसम नहीं खाया है कि हम इसमें नहीं आएंगे उसी में आएंगे, वो क्वेश्चन आ, आता रहता है। बहुत सारे क्वेश्चन जो है प्राइमरी वाले मिडिल स्तर में, मतलब जूनियर स्तर में, जूनियर वाले प्राइमरी में ऐसे क्वेश्चन आते रहते हैं। कुछ क्वेश्चन नहीं आते हैं जो कि कुछ अलंकार हुआ, कुछ छंद हुआ, वो वाले नहीं आते, और इस तरीके के क्वेश्चन आ जाते हैं, उसमें और कोई रोक टोक नहीं है कि हम नहीं आएंगे, इसलिए हम करा देते हैं। एक दो क्वेश्चन बीच में अलंकार वगैरह वाला आता है तो उसको भी बता देते हैं, ताकि जो लोग अगर सिक्स टू एट में पढ़ रहे हैं संस्कृत के लिए तो वो भी कर लें, उनका उनका अगर लैंग्वेज टू रहेगा पेपर टू के लिए तो कम से कम उनका भी बन जाए। तो शिक्षण से इसमें क्या होता है, निदानात्मक होता है। क्या होता है बता दो हमको, निदानात्मक होता है कि क्या होता है, सभी लोग बताओ। निदानात्मक होता है, क्या होता है, निदानात्मक। ठीक, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए देखते हैं।
प्राथमिक स्तरे छात्र ही पुनः पुनः क्रियमाणाः दोषा में। अब बताइए कि प्राथमिक स्तर में छात्र कौन सा वह विभाग है जिसमें बार बार दोष करते हैं, बार बार उसमें गलती करेंगे, वह कौन सा विभाग है? तो चलो बताओ। प्रश्न संख्या तेईस, उच्चारण दोष, लेखन दोष, तर्क दोष या फिर व्याख्यान दोष। तो इसमें इस प्रश्न में उत्तर बताओ, सभी लोग बताओ। हाँ, कसम नहीं खाया, सही बता रहे हैं। जब देखो जो चीजें हम देख रहे हैं कि थोड़ा थोड़ा करने से लोगों का भी लह जाए तो उसको लहा देना चाहिए। और सभी लोग कहाँ भाग रहे हैं भाई, क्लास में क्वेश्चन बहुत कम करना चाहते हैं आप लोग, सोचते हैं दौड़ भाग केवल करते रहें। क्षम्यता, हम दूसरी फाइल खुल गई। हाँ, तो क्या हो जाएगा, उच्चारण दोष। वो क्या होता है, उच्चारण दोष जो है बार बार बच्चे करते रहते हैं, उनको बार बार हमको सही करना ही पड़ता है क्योंकि उसको भी उच्चारण स्थान का पता नहीं होता। मूल्यांकनम नाम बताओ, मूल्यांकन क्या है? एक दिन मैं बताया था कि मूल्यांकन है क्या, इससे संबंधित कुछ क्वेश्चन और भी बन करके आते हैं। कहीं कहीं लिखा है कि मूल्यांकन का क्राइटेरिया क्या है या मूल्यांकन में दी जाने वाली जो निर्देश है वह क्या है ना। लक्ष्य सिद्धि मापनम रचनात्मिका संकाला संकलनात्मिका च परीक्षा, वार्षिकी परीक्षा, कक्षा परीक्षा सह आकलन एकीकरणम। कक्षा परीक्षा के साथ आकलन का एकीकरण या फिर वार्षिक परीक्षा या रचनात्मक जो फॉर्मेटिव असेसमेंट और ये समेटिव असेसमेंट होता है वह, या लक्ष्य सिद्धि मापनम। मूल्यांकन क्या होता है, इस बात को यहाँ पर कान में भर लो। ठीक ठीक, भागेंगे तो हमारा क्या लेंगे, वो जब पेपर जब खराब होता है तब आते हैं गुरु जी हमारी इस बार संस्कृत ना बन पाई, इस बार ऐसा कर दो कि तुरंत बन जाए, तो <laughs> आशीर्वाद मिल जाएगा। अरे आशीर्वाद ऐसे थोड़ी नहीं मिलता, पढ़ोगे तब काम कुछ काम बनता है कि सब आशीर्वाद के बूते काम करता है, हैं? पढ़ो, पहले लोग आशीर्वाद देते थे तो कह देते थे बेटा ये करो, तो बच्चा वो करने लगता था, तब वो आशीर्वाद लगता था। अब तो यहाँ कहो कि बेटा पढ़ो, कुछ और चलिए तब तक कराते हैं, व्हाट्सएप चटियाए आते हैं, किसी को कुछ क्या करके आते हैं, तो नारायण भजेंगे। लक्ष्य सिद्धि मापनम मूल्यांकनम। अभी जब मैं डिटेल क्लास में पीछे बात कर रहा था उसमें मैं बताया हूं कि मूल्यांकन क्या है। लक्ष्य सिद्धि का मापन ही किस स्तर तक आपने प्राप्त कर लिया ज्ञान, उसी का मापन ही क्या है यहाँ पर मूल्यांकन है। और आकलन दूसरा है, मूल्यांकन दूसरा, ध्यान देना। आकलन अंदाज लगाना होता है ना। ग्रंथ पाठे नियमानुसारेण यदृच्छया वा अपनीतानां शब्दानां स्थाने छात्र ही पदपूर्णं यस्यां प्रक्रियायां क्रियते सा परीक्षा। ग्रंथ पाठ में नियम के अनुसार स्वेच्छा से अपने शब्दों के स्थान पर दूसरे शब्दों को रख देना कौन सी परीक्षा कही जाती है। इसमें थोड़ा सा हमको सस्पेंशन होता है इस प्रश्न के उत्तर में। कुछ लोग कहीं कहीं लिखा है कि इसका क्लोज विधान है, कहीं कहीं लिखा है रिक्त स्थान की पूर्ति है। रिक्त स्थान की पूर्ति हम तब मानते हैं जब कहीं ग्रंथ पाठ में या किसी में वाक्य को लिखते वक्त में कुछ छोड़ दिया गया हो और फिर उसको पूरा किया जाए, तब हम रिक्त स्थान की पूर्ति कहेंगे। और कहीं कहीं लिखे हैं क्लोज विधानम, इसको यह तरीके से कहा गया है। अब ये जो नया सिस्टम या जो नया लाइन आया है, इसको गूगल वूगल करने के बाद भी एग्जैक्टली एक आंसर मजा, मतलब एक सेक्टर सटीक सटीक तरीके से एक आंसर मिले कि क्लोज विधान क्या है, उसमें यह लिखा हो कि ग्रंथ पाठ में अपने स्वेच्छा से किसी शब्द को हटा के दूसरे शब्द को रख देना, यह कहा जाता है।
तो इस प्रश्न में हम थोड़ा कहेंगे, कुछ किताबों में, बहुत सारी किताबों में क्लोज विधानम बताया गया है कि इसको क्लोज विधान कहा जाता है। और एकाध दो लोग हैं जो कहते हैं रिक्त स्थान की पूर्ति। रिक्त स्थान की पूर्ति हम मानते, लेकिन कब मानते? जब वह यह कहता कि किसी वाक्य में कुछ पद क्या है छूट गए हैं और उसको भरा जा रहा है, तब। यहाँ छूटा थोड़ी ना हो, तो करा कि उसको यादृच्छा में स्वतंत्र अपने से, यादृच्छा मतलब स्वतंत्रता पूर्वक ऐसे भी, मतलब कहीं रैंडमली जिसको हम लोग कहते हैं, कहीं से भी हम क्या करें, जैसे मान लो इसको हटा करके यहाँ कुछ और दूसरा शब्द रख दें, या इसको हटा के यहाँ कोई दूसरा शब्द रख दें, तो अब इसको हटाएं फिर रखें तो अब यह रिक्त स्थान की पूर्ति कैसे बनेगा, कैसे ये होगा। अब इसको कुछ लोग कहा गया कि क्लोज विधान है, अब उसके थोड़ा उसके बारे में जाकर के और अध्ययन करने की बात है। मैं हल्के में एक दो बार देखा, लेकिन हमको एग्जैक्टली इस मतलब प्यास मिटी नहीं हमारी। अगर आप लोगों की मिट गई हो तो आप लोग जरूर बताना, और ना मिटी हो तो थोड़ा सा मिटाने की कोशिश करना, मतलब खोजना थोड़ा, और इंटरनेट पे फिर डालना आप लोग यही स्पेलिंग के साथ। देखिए क्लोज नहीं है, यहाँ लिखे हैं ऐसे क्लास क्लोज वाला, इसको डाल दो या यही टाइप कर दो कि यह विधान क्या है। मैं कई बार कोशिश किया, जल्दी सर्च में आता नहीं है, तो इसको आप लोग थोड़ा ट्राई करना, खोजना कि और इसको क्या कहा जा सकता है। ठीक, तो मतलब कुछ और भी खोजने की आवश्यकता है अभी ना, क्योंकि हम कभी किसी के आंसर को जब गलत करना होता है या किसी एक फिक्स आंसर पे चलना होता है तो कई तरीके से हमको जांच करनी चाहिए, क्योंकि हम लोग अध्यापक हैं, हम लोग क्या हैं, अध्यापक हैं, तो अध्यापक वाले में गड़बड़ी वाला आंसर एग्जैक्टली में नहीं लेना चाहिए। भाषा बोध का नाम आद्यम कर्तव्यम, भाषा बोध के आदि में कर्तव्य क्या, माने प्रारंभ में क्या करना चाहिए, प्रारंभ में क्या करना चाहिए भाई, क्या करना चाहिए? सविवरणम संपूर्ण पाठ बोधनम, विवरण के साथ संपूर्ण पाठ को का ज्ञान देना चाहिए। छात्राणाम भाषा दोष शोधनम, छात्रों के भाषा दोष का शोधन करना चाहिए। छात्राणाम संवहन कौशलाभिवर्धने सहाय्यम, छात्रों के संवहन कौशल के अभिवर्धन में सहायता करनी चाहिए। व्याकरण परिकल्पना नाम विवरणम रूप निष्पत्तौ अभ्यास वर्ग प्रदानम च करें, व्याकरण परिकल्पनाओं को विवरण सहित रूप निष्पत्ति इन सबके अभ्यास वर्ग को दे देना चाहिए। लो ये अभ्यास सीट लो, माने प्रैक्टिस सेट दे दो कि लो इसको अब पढ़ाएं चलें, तो ये तो सही नहीं है, माने बड़ा तो है लेकिन सही नहीं है ना। एक ऑप्शन अगर इसमें रहता, एक ऑप्शन अगर इसमें रहता कि पाठ को पढ़ाने के पहले पाठ से संदर्भित जीवन में आने वाली कोई घटना हो या आसपास देखने कोई घटना मिली हो तो उसके साथ तुलना कर करके पहले उससे संदर्भित कुछ बातों को बताया जाए, जिससे बच्चे अर्थात विषय वस्तु जो है उससे संदर्भित चीजों को जो आसपास में घटित हो अगर उसको लेकर के बताएं, फिर कहें कि हमको आज इसी से संदर्भित इस चैप्टर में सीखने को मिलेगा, पढ़ने को मिलेगा, जानने को मिलेगा, तब यह चीज होता कि हाँ यार ये हो सकता है, क्योंकि इससे बच्चे के अंदर जिज्ञासा बढ़ेगी। लेकिन अब ऑप्शन ही इसी तरीके के दिए गए हैं, अब इसी में से आपको छांटना है कि हाँ इसमें से हम क्या करें। तो इसमें से जो करें कि विवरण सहित, अब विवरण सहित पूरे सविवरण, विवरण सहित पूरे संपूर्ण पाठ का बोधन करा, तो एक तरीके से पढ़ाई दिए तब तो ये लोग नहीं। भाषा शोध करने लगे उस टाइम पर तब तो नारायण। तो बचा खोचा जो ऑप्शन सी मिलता है यह करेक्ट हो जाता है। छात्राणाम संवहन कौशल अभिवर्धन सहाय्यम, अर्थात छात्रों का जो ज्ञान मतलब आदान प्रदान वाला जो एक कौशल है उसमें सहायता करनी चाहिए कि अगर हम बोलें तो बच्चा सुन पाए या बच्चा बच्चा बोले तो हम समझ पाए। पहले इस वाले को सही करने फिर हम भाषा के, को आगे पढ़ाएंगे। तो आदि में मतलब क्या हो कि लेन देन सही तरीके से होने लगे। तो इस तरीके से इस ऑप्शन के अनुसार जो है ऑप्शन वह क्या हो जाएगा, सी करेक्ट हो जाएगा। 27 में आप लोग आंसर करिएगा, व्याकरणस्य लक्षणम, व्याकरण का लक्षण क्या है, भाषा प्रवाह, भाषा की प्रस्तुति या भाषा दर्शन या भाषा सिद्धांत। प्रश्न संख्या 27 के अनुसार आंसर क्या बनेगा आप लोग जरूर बताना। सभी लोग बताओ, सभी लोग शेयर नहीं किए ना तो सभी लोग लाइक किए हैं। चलिए, जाहि विधि राखे राम वही विधि रहिए। ये बताओ, सुनने में आ रहा था कि 12 तारीख से या 14 तारीख से जो है, 12 तारीख से शायद सुन रहे थे कि परीक्षा स्टार्ट हो जाएगी, तो 12 तारीख वालों का अभी एडमिट कार्ड आया या नहीं आया? जिनका 12 तारीख 13 तारीख के आसपास एग्जाम है उनका एडमिट कार्ड आया या अब नहीं आया अभी, थोड़ा बताना। व्याकरण से लक्षणम, व्याकरण के लक्षण है भाषा प्रवाह, भाषायाः प्रस्तुति, भाषा दर्शनम, भाषा सिद्धांत। भाषा सिद्धांत, सिद्धांत ही व्याकरण के लक्षण है, वो नियम बताता है, ठीक, प्रस्तुति करता नहीं, प्रस्तुति नहीं, नियम बताता है। लो कितना बेहतरीन क्वेश्चन, कभी कभी क्वेश्चन ना मजेदार आ जाता है, सब कहने लायक नहीं। वाक कौशल से वर्धने परिणामकारी गतिविधिषु अन्यतमः, कह रहे हैं बताइए वाक कौशल की वर्धन के लिए परिणामकारी गतिविधि क्या होगी। लोग लगाएंगे ढा ढा और गलत हो जाएगा टाए टाए, <laughs> आगे में देखो क्या आंसर सही हो जाता है, थोड़ा उसको देख के लगाना, ठीक है। हम बताए थे बनाते बनाते कला और गाते गलाते आ, गाते गाते गला, बनाते बनाते कला सही हो जाता है। अच्छा 16 से है, चलिए बहुत अच्छा, तब अभी कुछ दिन बाद आएगा। थोड़ा इस प्रश्न का उत्तर जरूर बताना। इसमें कुछ लोग कहेंगे अभिनय गलत हो जाएगा, ध्यान देना, वाचन, क्योंकि यहाँ वाक कौशल बढ़ाना है तो वाक कौशल बोलने से होगा, लिखते लिखते लेखन कौशल सही होगा, सुनते सुनते श्रवण कौशल सही होगा, अभिनय करने से और कलाकार बन जाओगे, अभिनय करता बढ़िया से अभिनय करोगे। तो इन सभी की अपेक्षा क्या हो जाएगा, यह सही हो जाएगा वाचनम, ठीक है। वाचन मतलब बोलने से, अधिक से अधिक बोलने से, अधिक से अधिक बोलने से क्या हो जाएगा, वाक कौशल वर्धन होगा, अर्थात वाक कौशल और शुद्ध होगा और बढ़िया होगा और अच्छा होगा, मजबूत होगा।
सामाजिक संपर्क से संस्थापनाय संरक्षणाय च भाषायाः उपयोगः एवं अभिधीयते। सामाजिक संपर्क के संस्थापन के लिए और संरक्षण के लिए भाषा का उपयोग एवं अभिधाना जो किया जाता है वह क्या है? मैं आप लोग बताया था सामाजिक संपर्क किससे होता है, सामाजिक संपर्क वाला सिस्टम यह कैसे कैसे संपन्न हो पाएगा, इस प्रश्न का उत्तर उसी में मिल जाएगा आपको कि यह सामाजिक संपर्क वाली बात यह कहाँ से आ रही है और यह इसका क्या क्या मतलब है। इस प्रश्न का उत्तर यहाँ से बताओ। सामाजिक संपर्क बताते चलो, बताते चलो। सामाजिक संपर्क जानते हो, भाषा या संवाद का क्रिया, संवाद करने से। जब आप प्रचार चुनाव में जाते हो, चुनाव में जाते हो तो क्या करते हो, बात विचार करते हो, एक दूसरे से जब बात करोगे तब क्या हो जाएगा, वो आपके विचारों से प्रेरित होंगे, वो आपके विचार समझेंगे, जानेंगे, आप उनके जानोगे, धीरे धीरे करते करते हो जाएगा। ठीक है, तो आगे चले नारायण, आगे चले, हाँ बिल्कुल सही। अब ए ए कर रहे हो सभी लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन और अंतिम क्वेश्चन, अंतिम सॉरी अस्मिन अस्मिन वादे, इस वाद में संज्ञानात्मक व्यवस्थायाः संवर्धनम, संज्ञानात्मक व्यवस्था के संवर्धन के लिए या संवर्धन का भाषा अभिव्यक्त पूर्ववर्ती भवेद, भाषा अभिव्यक्त पूर्ववर्ती होना चाहिए इति परिज्ञायते। किसमें या किसके अनुसार सही है? संज्ञानात्मक विकास की अवस्था के लिए बात कहा जा रहा है। अब एक क्वेश्चन बिल्कुल स्टैटिकल टाइप क्वेश्चन है, बताओ कौन कहा था संज्ञानात्मक विकास का? वाह क्या बात है, ए ए ए ए ए ए ए ए पियाजे महोदय कहते तो पियाजे महोदय के साथ में ले लो, ठीक, पियाजे को ही ले लो। तो यह रही आपकी क्या पूरी की पूरी प्रश्न, और आप लोग पूरा पूरा उत्तर कर लिए। बेहतरीन लगा या कैसा लगा आप लोग जरूर बताइएगा, ठीक है। चलिए, तो बहुत अच्छे तरीके से आप सभी लोगों ने करेक्ट किया, ठीक है, हाँ जो भी हैं। अब हम सीडीपी इतना ज़्यादा नहीं जानते हैं, कुछ चीज़ों को रट लिए हैं, इतना मैं ज़्यादा मैं सीडीपी नहीं जानता, जो नहीं जानता उसमें क्या झूठ बोलने का मतलब, ठीक है। तो आप लोगों का क्लास कैसा हुआ आप लोग जरूर बताइएगा। ठंड आजकल ज़्यादा है, क्योंकि ठंड लगती है तो अब बहुत ज़्यादा रजाई फजाई ओढ़ के बैठ के पढ़ाते हैं, तो उस टाइम पर अपनी फ़ोटो <laughs> नहीं लगाते हैं, लेकिन आज आप लोगों ने कहा तो आज मैं फ़ोटो लगा लिया, ठीक है। आई बात समझ में? तो किसी कुछ पूछना हो तो पूछ सकते हैं। आयुष्मान भव, आयुष्मान भव, दिग्विजयी भव, चिरंजीव शशि कीर्तिमान भव। महादेव की नगरी से आप कहाँ गायब हो गए थे भाई? बहुत दिनों बाद आए हैं। महादेव महादेव। हाँ, इसी टाइम पर होती है, इसी टाइम पर डेली क्लास होती है, यही होती है। जो लोग हमारे चैनल से अभी तक जुड़े थे और उनको क्लास नहीं मिल रही थी, उनको भी मैं आज फिर से शेयर कर दिया हूँ। वो लोग अगर आए हैं इस क्लास में तो समझ लेना कि अभी हमारे वाले पे क्लास नहीं हो रही है, यहीं पे भी क्लास हो रही है, ठीक है। और अपने वाले पे देखते हैं, उस पर कुछ और जुगाड़ करेंगे, ये भी सब अपना ही है। तो ये आप लोग मतलब वहां पे अगर खोज रहे थे तो इतना ध्यान देना कि वहां पे भी क्लास नहीं हो रही है, इस वाले पे क्लास हो रही है। मैं बीच बीच में यह लिंक भेजता रहता हूँ, अगर आप लोग यहाँ पर जो लोग आ जाते हैं वो समझ जाएं कि हाँ यहीं क्लास हो रही है, ठीक है, E-Learning With Durgesh पर, ठीक है।
तो चलिए, जो वहाँ पे क्लासेस हुई हैं वो वहाँ पे हो रही हैं, वहाँ पे हो रही है। एक बजे हो रहा है, एक बजे होगा, ठीक है, एक बजे, ठीक। आयुष्मान भव, दिग्विजयी भव, चिरंजीवी भव, कीर्तिमान भव। हाँ तो बता तो रहे हैं कि यहाँ पे क्लास मिलेगा, अभी उधर क्लास नहीं हो पा रही है, वहाँ पे क्लास कभी कभी मिल जाता है, जब कभी खाली रहते हैं तो वहाँ पे क्लास देते हैं, अदरवाइज अभी इसी प्लेटफॉर्म पर इसी जगह पे सारी क्लासेस हो रही हैं। हमको मालूम है बहुत सारे लोग मैसेज करते रहते हैं सर आप क्लास नहीं ले रहे हैं, बट क्लास मैं लेता हूँ, डेली लेता हूँ, यहाँ पे लेता हूँ, ठीक है, यहाँ पे लेता हूँ। तो आप लोग यहाँ वाले को तब तक आप अच्छे से यहाँ से जुड़ जाइए, यहाँ से भी जुड़ जाइए, ताकि यहाँ से जो क्लास मिल रहा है वो मिलता रहे। और वहाँ पे भी कभी कभी खाली रहते हैं, मिलते हैं, उस पर भी कुछ ना कुछ देंगे, ठीक है। समय कम मिलता है तो उधर नहीं दे पाते हैं। यहाँ पे बहुत सारे लोग जुड़े हैं तो यहाँ पे सही रहता है, ठीक है। नोटिफिकेशन मिलती होगी, एक बार आप अनसब्सक्राइब करके फिर से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन लगा लीजिए तो नोटिफिकेशन मिलने लगे। कभी कभी ऐसा होता है कि नहीं हो पाता है, ठीक है। हाँ तो घबराने की बात नहीं है। जय श्री राम, जय श्री राम, ठीक। चलिए तो मैं आज वो भी बात बता दिया, ठीक, कि अन्यत्र कहीं खोजने से अच्छा है, अच्छा है कि यहीं खोजते रहें, उस पर कभी कभी मिलेगा तो बता देंगे। जब वहाँ पे होगी तो उसका भी भेज देते हैं, यहाँ पे होती तो यहाँ भी भेज देते हैं। यहाँ पे स्टेटस भी लगाते हैं, लोग ध्यान नहीं देते हैं ना, खोलते हैं बस ध्यान नहीं देते हैं, सोचते हैं कि उसी पढ़ा रहे हैं, लेकिन ध्यान दिया कीजिए तब मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए ठीक, आयुष्मान भव, सभी लोग कल्याण हुए। सानंद मानंद वने वसंतम आनंद कंदम हत पाप वृंदम वाराणसीनाथम नाथ नाथम श्री विश्वनाथम शरणं प्रपद्ये। श्री विश्वनाथम शरणं प्रपद्ये। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्।